अच्छे जी अभी हम पढ़ेंगे के रोल आफ साइटोब्लाजम इन डिवेलप्मेंट और रोल आफ नूकलिस इन डिवेलप्मेंट ऐसाईटोब्लाजम कर डिवेलप्मेंट मैं क्या रै इसके लिए साइंटेसटने एशीडियन इनी होता है fertilizing उसमें नारमली four different type का cytoplasm होता है नुकलिस तो जाहर एक ही होगा लेकर cytoplasm four different type होता है clear cytoplasm होता है एक side फिर yellow cytoplasm होता है grey equatorial cytoplasm होता है और grey vegetal cytoplasm होता है इसमें हम differentiate कर सकते अच्छा scientist ने का इसमें तो cytoplasm का role study करना बहुत easy है कैसे easy है कि जब cleave age होगी यहां बहुत सारे blastomer बनेंगे इदर भी हर जगा बहुत सारे blastomer बनेंगे यह समझें अच्छा कुछ blastomers में कौन सा cytoplasm जाएगा कुछ में जाएगा clear cytoplasm यह जो यहां पे कुछ में इन में जाएगा yellow cytoplasm और जो यह वाले इन में ग्रे वेजिटल cytoplasm जाएगा इन में ग्रे equatorial cytoplasm जाएगा तो scientist ने का के बाद में जिन cell में जो cytoplasm होगा तो हम देखेंगे वो क्या बने आगे differentiate होके क्या बने उन्होंने देखा कि जो embryo की जब development होती है जिन blastomer में clear cytoplasm जाता है न्यूकलिस तो जाहरे डिवाइड होके सब में एक जैसा न्यूकलिस होगा न तो जिन में clear cytoplasm गया वो सारे के सारे epidermis के cell बन गए उन में से कोई भी notokard या neural tube कुछ भी न बना वो सारे epidermis बन गए जिन में yellow cytoplasm गया वो सारे clear हो गया के न्यूकलिस तो सारों में सारों सेल में एक जैसा न्यूकलिस था अब कुछ सेल जिन में cytoplasm clear cytoplasm गया तो वो सारे के सारे epidermis cell बन गए इसका मतलब है के cytoplasm के अंदर कोई चीज है जो जीन को active या inactive करने की सलायत रखती है तो clear cytoplasm के अंदर वो कोई ऐसे determinative malicule थे जिन्होंने वो जीन active किये के सारे के सारे सेल epidermis के सेल बन गए yellow cytoplasm के अंदर कोई ऐसे morphogenetic determinant थे ऐसे malicule थे जिन्होंने वो तमाम सेल जिनके अंदर yellow cytoplasm गया उनके अंदर वो एक जैसे malicule के उन सबने मसल बनाने वाले जीन को active किया तो मसल बने इसका मतलब जीन को active करने वाली कोई चीज साइटो प्लाजम में पाई जाती है और nucleus में genes होते हैं और वो खुद active in active होने की सलाहियत नहीं रखते हैं लेकिन cell के अंदर देखना पड़ेगा कि nucleus कौन सी चीज बना रहा है उससे आपको समझा सकती है कि nucleus का roll क्या है तो हर cell के अंदर हर organism के अंदर आपको nucleus की बनाई हुई चीज़ें मिल जाती है तो वहां से आप अंदाजा कर सकते हैं इसका multi cellular लिखा गया है यह unicellular algae है लेकर cm में इसका साइज होता है काफी बड़ा साइज है इसका यह उपर कैप है और यह स्टाक है और यह राईजाइड है यहां पर nucleus होता है जहां से राईजाइड निकले होते है राईजाइड इसको जमीन में एंकर रखते हैं और absorption के लिए औ seven साइड साइड स्टाक है उन ऊपर रर्क एल्जी है इसकी दो स्कीशी पाई जाती है सेटा अकेड़ केयां ना की जाती ठीक है और यह इस तरह की केप खीक है अब दोनों की केप की शेप हैं बाकी एक जैसे हैं तो उन्होंने यWhen यह देखा scientist ने कि अगर हम इसकी केप काड़ते हैं ठीक है तो यह अपनी केप region 這個 करदे आँ दोबारा बना देता रेगुलर केप उसी तरह की और जब इसकी केप काड़ते हैं क्रेनुलेटा की तो ये भी अपनी उसी तरह की इरेगुलर केप बना लेता है रीजनरेट कर लेता है फिर उन्होंने एक डिफरंट काम किया उन्होंने इसकी क्या काड़ ली स्टाक इसकी स्टाक काड़ के दूसर and meditating कि if the mehrALLís तक में तो साइ्टोप्लाजम होता है ना यहां साइ्टोप्लाजम और निउकलिस नीचे इसका एब साइने देख्यना था कि आप जो कैप बने गी उपर तो वह कैसी बने अगर तो वो बन गी रेगुलर इस तरह की इसका मतलब है साइटो प्लाजम केप की शेप बनवाता है तो अगर वो बन गी इस तरह की तो इसका मतलब है नियूकलिस शेप बनाता है किसकी जो केप उसकी शेप नियूकलिस बनाता है अच्छा जी जब उन्होंने ये किया तो क्या देखते हैं कि कैप कैसी बन गई कैप इस तरह की बन गई क्रेनुलेटा वाली इस से क्या जाहिर हुआ कि कैप की जो शेप है वो साइटोप्लांग डिटर्मन नहीं करता क्योंकि साइटोप्लांग इसका था ये न्यूक्रिस डि ले लिए नियुकलिस ले लिया है इसका मेडिक्ट्रीना का और स्टाक ले ली क्रेनुलेटर की जब यह स्टाक ली तो देखता है कि अब उसने कहा कि साइटोब्लाज मैंने इसका ले लिया है नियुकलिस इसका ले लिया है तो आगे केप कैसी बनेगी तो रेगुलर कैप बन साइटोपलाज्म क्या करता है तो यहां से यह बात समझ आ गई कि जब तक साइटोपलाज्म होता नहीं है तो कैप बनती भी नहीं है साइटोप्लाज न्यूकलिस के जीन को एक्टिव या इनक्टिव करता है याद रखें साइटोप्लाज क्या करता है जो न्यूकलिस के अंदर जीन ने उनको एक्टिव या इनक्टिव आई होई है ना इस नूकलेस के अंदर जीन की फार्म में तो जिस तरह की इंफर्मिशन ये जीन रखते हैं वो ऐसी शेप बनवाएंगे इसका मतलब यह हुआ कि साइटो प्लार्म्स जस्ट जीन को एक्टिव या इनक्टिव करने की सलायत रखते हैं तो जब जीन एक्टिव हो जाता है तो किस तरह की चीज बनेगी वो डिपेंड करता है कि जैसी उस जीन के अंदर इंफर्मिशन है तो यहां जीन के इस जीन के अंदर इंफर्मिशन है ऐसी कैप बनाना इस जीन के अंदर इंफर्मिशन है कि इस तरह की कैप बनाना तो लेकल उस जीन को एक्टिव क करता है आगे वो चीज कैसे बनेंगी ये नुकलिस के अंदर जो इंफरमिशन ओगी वो चीज वैसे ही बनेंगी तो इस इस हाओ differentiation तेक प्लेस और वट इस दे रोल अफ शॉट प्लाजम और वट वट इस दे रोल अफ नुकलिस दे रोल cytoplasm is the selection of gene and the role of nucleus is giving the characteristic determining the characteristic of date individual के उसका character केसा होगा